Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चटकारा आलू चाट की रेसिपी। झटपट बनने वाली ये चाट बहुत ही टेस्टी लगती है। लॉकडाउन की वजह से आप बाहर की चाट को मिस कर रहे हैं तो फटाफट आप इसे पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देरी ना करते हुए रेसिपी शुरू करते हैं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चटकारा आलू चाट बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में हम पाँच से छः बड़े चम्मच के जितना तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। जब यहाँ पर तेल गर्म हो जाएगा तभी हम इसमें ये आलू ऐड करेंगे। तो यहाँ पर ये चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू को हमने इस तरह से टुकड़े में कट किया हुआ है। ध्यान रखिए इसमें उबले ही आलू लेने हैं और इस तरह से हम आलू को अलग-अलग टुकड़े कर देंगे और ये जो आलू हैं हम इन्हें डाल देंगे और इन्हें हमें अच्छा सा सुनहरा कलर होने तक भूनना है। तो शुरुआत में पहले आलू को इस तरीके से तेल में अच्छे से डाल दीजिए। आपको इसे बिल्कुल भी टच नहीं करना है। अगर आप इन्हें टच करेंगे तो आलू जो है वो मैसी हो जाएँगे। इस तरीके से जब ये एक साइड से आपको गोल्डन ब्राउन से दिखने लगे तभी आप इसे टर्न करिएगा। ये देखिए अब इनका कलर चेंज हो गया है तो हम इसे टर्न कर देंगे इस तरीके से और चारों तरफ से हमें इन्हें अलटते पलटते हुए अच्छा सा क्रंची और सुनहरा होने तक फ्राई करना है। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही कुरकुरे हो गए हैं अब ये आलू। अब हम इन भुने हुए आलूओं को एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पर एक पैन में हमने दो चम्मच तेल रखा हुआ है। तेल गर्म हो जाएगा, हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे सात से आठ कलियाँ बारीक कटा हुआ लहसुन, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो कुछ तीखा नहीं होता है, आधा छोटी चम्मच के जितना हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, एक बड़ा चम्मच डालेंगे chaat masala पाउडर जो कि इसमें बहुत अच्छा चटपटा टेस्ट देगा। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे काला नमक, दो चम्मच डालेंगे हम इसमें टोमेटो केचप, एक चम्मच डालेंगे सोया सॉस और एक छोटा चम्मच इसमें डालेंगे रेड चिली सॉस। आप चाहें तो इसमें ग्रीन चिली सॉस भी यूज कर सकते हैं। ध्यान रखिए फ्लेम को बंद करके ही इन सारी चीज़ों को डालना है, अदरवाइज़ जलने लगेगा। तो ये देखिए मैंने अभी फ्लेम बंद किया हुआ है। अब जब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे इसके बाद हम फ्लेम को ऑन करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमने अच्छे से मिक्स कर लिया हुआ है, फ्लेम ऑन कर दिया हुआ है, मीडियम फ्लेम रखेंगे और ये जो हमने आलू भून के रखे हुए हैं वो हम इसमें डाल देंगे और बस लगभग हम इन्हें इस मस्त जो सॉस हमने तैयार किया हुआ है इसके साथ हमें सिर्फ एक मिनट तक ही इस तरीके से मिक्स करते हुए भूनना है। जैसे ही एक मिनट हो जाएगा और ये जो सॉस है आलू के ऊपर अच्छे से कोट हो जाएगा, हम फ्लेम को कर देंगे बंद और ये हमारी chatpati chaat जो है वो बन के तैयार हो जाएगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि ये जो masala था आलू में कितने अच्छे से कोट हो गया है। आलू भी बहुत ही क्रंची है। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। तो खटास आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना खट्टा आपको पसंद हो, बट नींबू का रस इसमें बहुत अच्छा टेस्ट देता है। आप चाहें तो नींबू के रस की जगह आमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो ये हमारी चटकारा आलू चाट बन के तैयार है। तो अब हम इसे एक सर्व कर लेंगे। ऊपर से हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जिससे कि ये देखने में बहुत ही प्यारा लगेगा। और इसे हम इस तरीके से टूथपिक लगा करके रख देंगे, जिससे कि ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। झटपट बनने वाला ये चटकारा आलू चाट अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।